Hello everyone and welcome to Comfortable Studies. मैं हूं पारुल मैम और आज हम Science fact की सीरीज़ में एक और science fact what is pacemaker इसके बारे में जानेंगे। तो हमने इससे पहले और भी Science fact की सीरीज़ निकाली है और एनसीईआरटी का भी हमने साइंस के ऊपर बेस्ड कुछ वीडियोस निकाली हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उनको तो मैं thank you कहना चाहती हूँ, और जिन्होंने नहीं किया है तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके लिए यूज़फुल वीडियोस आपको मिल सकें। तो ये जो Science fact की सीरीज़ है इनको मैंने क्यों लाना ठीक समझा, क्योंकि कई बार शॉर्ट नोट में जो क्वेश्चंस आ जाते हैं साइंस बेस्ड या कुछ नॉलेज बेस्ड, तो उसमें ये शॉर्ट नोट्स की तरीके से हमें हमेशा हम लिखने लायक रह जाते हैं कि हमें थोड़ा बहुत उस चीज़ के बारे में आइडिया लग जाता है। So please go through all the science fact videos that can help you. Okay, so let's start. What is pacemaker? The pacemaker is the battery operated electronic device which transmits electrical impulses to the heart to keep it beating in a regular manner. तो आप जानते हैं कि हार्ट जो है हमारा वो हमेशा वर्क करता रहता है, हमेशा जब हम सोते हैं या हम खाते हैं, चलते हैं, हमेशा वर्क करता है। कैसे कि उसमें बीट होती रहती है, हार्ट बीटिंग चलती रहती है, जिसकी वजह से जो ब्लड सप्लाई है वो पूरी बॉडी में होती रहती है। तो कई बार क्या होता है कि हमारी एज बढ़ जाने पर, स्पेशली जब हमारी एज हो जाती है सेवेंटी, सिक्सटी, सेवेंटी, तो हार्ट में कुछ ब्लॉकेज आने लगते हैं कई बार। तो उससे क्या है कि हार्ट बीट जो है वो कम हो जाती है या कई बार फास्ट हो जाती है या कई बार ब्लॉक भी हो जाता है, ठीक है। तो उसके लिए उस बीट को रेगुलर मैनर में ढंग से जो हमारे हार्ट के लिए, हमारी लाइफ के लिए जितनी इंपॉर्टेंट है उतने पे कंट्रोल कर लेने को क्या कहते हैं, पेसमेकर। ये एक एपरेटस होता है जिसको बाहर से एक सर्जरी होती है जिसके बाद इसको फिट कर दिया जाता है, जिसमें से इलेक्ट्रिकल इम्पल्स निकलते हैं। तो हम एक बार और इसकी डेफिनेशन देखेंगे। The pacemaker is a battery operated electronic device which transmits electrical impulses to the heart to keep it beating in a regular manner. Okay, तो इसमें क्या है, in a healthy heart the regularity of beating is controlled by a special system of muscles called sinoatrial node. जब हमारी नॉर्मल बॉडी में, जब पेसमेकर नहीं जिनके लगा है, जिनकी नॉर्मल बॉडी है, उसमें साइनोएट्रियल मोड नोड जो है वो एक मसल होती है, वो मसल्स का फंक्शन होता है हार्ट की बीटिंग को रेगुलर करना, उसकी रेगुलरिटी को मेंटेन करना। ये होता कहाँ है, situated in the right atrium, यानी right hand upper chamber of the heart. तो हमारा हार्ट जो है वो चार चैम्बर्स में डिवाइड होता है, ऐसे राइट एट्रियम, इधर राइट एट्रियम और ये इधर राइट वेंट्रिकल, इधर लेफ्ट वेंट्रिकल और इधर लेफ्ट एट्रियम।
ठीक है, ऐसे हमारे चार चैम्बर्स में डिवाइड होता है। तो साइनोएट्रियल नोड जो है वो कहाँ पर होता है? अगर हम चार में डिवाइड करें तो जो हमारा राइट हैंड होता है, ये है ना right hand upper chamber of the heart, हमारे हार्ट के जो राइट हैंड का अपर चैम्बर यहाँ पे, यहाँ पे होता है। ठीक है, तो which sends out regular impulses to the heart muscle. When the mechanism breaks down, अगर किसी कारण से ये ब्रेक डाउन हो जाता है तो या फिर हार्ट बीट बिकम्स इरेगुलर, या फिर वो इरेगुलर हो जाए, इस प्रॉब्लम को क्या कहते हैं? एरिथमिया। ठीक है, एरिथमिया। तो या फिर इवन स्टॉप्स, या फिर हार्ट बीट बिल्कुल स्टॉप होने लगे, जिसको हम हार्ट ब्लॉकेज कहते हैं। An artificial pacemaker is used. A pacemaker is usually implanted in the body on the front of the chest. हमारी चेस्ट के, ये पिक्चर आप देखें तो चेस्ट के हमारे ये फ्रंट साइड में ये कॉलर बोन जो होती है, इस बोन से फाइव सिक्स सेंटीमीटर के अराउंड यहाँ पर एक छोटी सी सर्जरी करके उसमें अंदर इसको फिट कर दिया जाता है। हमारी स्किन और मसल्स के बीच में इसको रख दिया जाता है, जैसे पॉकेट की तरीके से इसको रख दिया जाता है। और इसमें से ये एक जो इम्पल्स देने के लिए जो एक वायर टाइप से होता है, ये कहाँ कहाँ जाता है, ये हमारे राइट एट्रियम से होते हुए राइट वेंट्रिकल में चला जाता है। ठीक है, इसमें पिक्चर में भी दिखाई दे रहा है आपको। A pacemaker is usually implanted in the body on the front side of the about 5 centimeter below the middle on the collarbone. हमारी कॉलर बोन से 5 सेंटीमीटर के नीचे के करीब लगाया जाता है। The electrical impulses produced by the electronic circuit are sent to the heart. हमारे हार्ट में वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो पूरा है उससे वायर्स के थ्रू इम्पल्सेस भेजे जाते हैं। The electrical wires which are passed into the right ventricle, right ventricle में पास किया जाता है। कहाँ से? राइट हैंड के चैम्बर से, via a large vein and the right atrium. एक तो लार्ज वीन है, पिक्चर में देखेंगे, ये लार्ज वीन यहाँ से होते हुए और राइट एट्रियम से होते हुए ये राइट वेंट्रिकल में भेज दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है to the right atrium. The batteries used in pacemaker usually need replacement once in 10 to 15 years. 10 से 15 सालों के बाद इसकी बैटरी को चेंज किया जाता है। ठीक है, जो कि एक छोटा सा सर्जरी के थ्रू ही उसको वापस निकाल के उसको रिप्लेस कर दिया जाता है बैटरी को। और यहाँ पे आप देखो ये एक रियल पेसमेकर का पिक्चर है, जो कि जिससे पता चल रहा है कि इसमें कि, कितना इसका साइज़ होता है और इसको हमारी बॉडी में फिट कर दिया जाता है। ठीक है, तो आ, वीडियो इतना ही था, इसमें शॉर्ट नोट में आपको ये हेल्प करेगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो kindly subscribe my channel, also like and share in your study groups. Okay, happy learning, bye bye.